अब ये प्रॉब्लम एक की नहीं है, जितने मिडिल क्लास मेरे दोस्त होंगे, भाई होंगे, बहनें होंगी, उन सबको ज़्यादातर लोगों को ये प्रॉब्लम आती होगी। इस प्रॉब्लम को हम कुछ भी कह सकते हैं, INFERIORITY COMPLEX भी कह सकते हैं, इसको हम इनसिक्योरिटी भी कह सकते हैं, इसको लो SELFESTEEM भी कह सकते हैं। क्या होता है, जब भी हम मिडिल क्लास में होते हैं, अक्सर लोअर मिडिल क्लास में होते हैं, तो जो हमारे अमीर दोस्त होते हैं, होंगे ना कोई ना कोई अमीर दोस्त या कोई ना कोई अपर मिडिल क्लास दोस्त आपका निकल आता है, कहीं होंगे तो बहुत सारे होते हैं और ज़्यादातर ऐसे ही दोस्त होते हैं। तो अब फ़र्क आ जाता है स्टेटस का। आपके पास बाइक है, एक छोटा सा एक कमरे का है, दो कमरे का फ्लैट है, उनके पास एक बंगला है, लंबी लंबी गाड़ियां हैं, वो खर्चे ज़्यादा कर सकते हैं, उनकी पॉकेट मनी है चार हज़ार रुपये, आपकी पॉकेट मनी है पाँच सौ रुपये। तो इनसिक्योरिटी थोड़ा सा बुरा लगता होगा, तो थोड़ा सा SELFESTEEM हैम्पर होना जायज़ सी बात है। आपको थोड़ा सा इनसिक्योर लगता होगा, लगता होगा कि वो आपका मजाक ना उड़ाएं या आपको नीचा ना समझे। तो ऐसे ही आज किसी ने मुझसे एक क्वेश्चन पूछा है, एक इंसान है, उसके बहुत सारे अमीर दोस्त हैं, वो लोअर मिडिल क्लास है, एक कमरे के फ्लैट में रहता है, खर्चा भी कम है, गाड़ी भी नहीं है, और उसके ज़्यादातर दोस्त अमीर हैं जिनके पास बंगला भी है, गाड़ी भी है, सारी फैसिलिटीज़ हैं। अब क्या है कि उनको अपने दोस्तों को अपने घर बुलाते हुए बहुत एम्बेरसमेंट होती है, डर सा लगता है कि वो आके मजाक उड़ाएंगे, वो आके एडजस्ट ही नहीं कर पाएंगे, हर चीज़ उनको बुरी लगेगी, मेरी वैल्यू उनकी नज़र में गिर जाएगी, मेरी SELFESTEEM घट जाएगी। लेकिन वो मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, बार-बार मेरे घर आने की ज़िद करते हैं, लेकिन मैं कोई ना कोई बहाना मार देता हूँ ताकि वो मेरे घर ना आ पाए। मैं इस समस्या से डील नहीं कर पा रहा, तो मैं क्या करूं? सबसे पहले तो मेरे भाई आप एक बात बताओ, एक शब्द है आपने सुना ही होगा, मैं, मी, आपने सुना होगा ना। अब मुझे ये बताओ, जब आप इस शब्द को सोचते हो तो आपके दिमाग में क्या आता है? जब आप अपने बारे में सोचते हो, मैं के बारे में सोचते हो, तो आपके दिमाग में क्या आता है? मैं बताऊं क्या आता है? आपके दिमाग में आता है मैं एक लोअर मिडिल क्लास इंसान हूं, मेरे पास कुछ भी नहीं है, मेरे पास कम पैसा है, मेरे माँ बाप ज़्यादा अमीर नहीं है, मेरा एक छोटा सा फ्लैट है, मेरी ज़िंदगी ख़राब है, मुझे अपने आप से शर्म आती है, मैं ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकता, मेरे दोस्त अमीर हैं, मैं उनके आगे कुछ भी नहीं हूँ, वो मेरा मजाक उड़ाएंगे। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, जो ये मैं शब्द है, ये सुन के आपके दिमाग में अगर दस बातें आई होंगी ना, तो उनमें से दस नहीं तो नौ नेगेटिव ही होंगी, क्योंकि आपका जो आउटलुक है जीवन को देखने का वो ये दर्शा रहा है कि आप अपने बारे में बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हो। एक छोटा सा किस्सा सुनाता हूँ। जो रेड़ी वाले होते हैं ना, जो पूरे दिन मजदूरी करते हैं, सामान ढोते हैं, उसके बाद थक हार के सड़क पे ही सो जाते हैं, ऐसा एक ठेली वाला एक पेड़ की छाया में खड़ा हुआ था। तभी वहां एक अमीर आदमी की गाड़ी आई। गाड़ी ने दस बार उसके ऊपर हॉर्न बजाया कि भाई हट जाए यहां से, मैं अपनी गाड़ी लगाऊंगा। उस आदमी ने अपनी रेड़ी नहीं हटाई। अब अमीर आदमी अपनी गाड़ी से उतर गया, बड़े गुस्से में आया, तेरी इतनी औकात, दो कौड़ी के आदमी, तूने अपनी रेड़ी नहीं हटाई मेरा हॉर्न सुन के, बहरा है क्या? उस रेड़ी वाले ने कहा कि आप देख ही रहे होगे कि मैं यहां खड़ा हुआ हूं, शांति से पेड़ की छाया के नीचे आराम कर रहा हूं, तो आपने क्यों सोचा कि मैं अपनी रेड़ी यहां से हटा लूं और आप अपनी गाड़ी लगा लो? ऐसा आप में क्या और मुझ में नहीं है। अमीर आदमी कहता मैं अमीर हूं, तू गरीब है, तू सड़क का मुसाफिर है, मुझसे अपना मुकाबला करेगा दो कौड़ी के आदमी? रेड़ी वाले ने कहा भाई तुम अमीर हो तो मैं क्या करूं?
मैंने कोई तुमसे भीख मांगी है, कोई तुमसे उधार लिया हुआ है? अमीर हो तो अपने घर में हो ना, पैसा है तो अपने लिए है ना। मेरे पास पैसा कम है तो मैंने कौन सा तुम्हारा चुरा लिया? मेहनत करके अपना खर्चा ही तो चला रहा हूं ना। मैं समझ ही नहीं पा रहा तुम्हारी सोच को कि मैं एक इंसान हूं, तुम एक इंसान हो, तुम्हारे पास कितना भी पैसा हो, मेरे पास कितना भी पैसा हो, तुम ये कैसे सोच सकते हो कि जहां एक इंसान खड़ा है उसको हटा के मैं अपनी गाड़ी लगा दूं। कुछ देर तक ऐसी बहस होती रही, लेकिन उस गरीब आदमी ने अपनी रेड़ी नहीं हटाई। अमीर आदमी मार पिटाई को तैयार हो गया, लेकिन वो भी अडिग रहा, नहीं माना, क्योंकि उस गरीब आदमी की भी सेल्फ रिस्पेक्ट थी, उसकी नजरों में अपनी लाइफ की वैल्यू थी। वो अपने खर्चे पूरे नहीं कर पाता, वो अपना घर नहीं चला पाता, वो सड़क पे रह रहा है, वो रेड़ी चला रहा है, वो जो भी कर रहा है वो अपने लिए है ना। उस अमीर से भीख तो नहीं मांग रहा, उसकी चीजें तो नहीं चुरा रहा, तो वो उसके आगे क्यों झुकेगा, इसलिए वो झुका ही नहीं। अंत में हार मान के वो अमीर आदमी अपनी गाड़ी लेके वहां से चला गया, चार बातें सुनाते हुए, लेकिन वो गरीब आदमी आराम से खड़ा रहा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि उसकी सेल्फ एस्टीम हाई थी, उसकी नजरों में अपने जीवन की वैल्यू थी। वो बेचारा पूरे दिन मेहनत करता था, मुश्किल से एक वक्त की रोटी और पानी मिलता था, उसके बाद रात को थका के सो जाता था, यही उसका जीवन था। लेकिन वो अपने जीवन की इज्जत करता था, क्योंकि ये जीवन भी भगवान की तरफ से उसको तोहफे की तरह मिला था। और वो जैसा भी जीवन व्यतीत कर रहा था अपने लिए कर रहा था, किसी और के लिए नहीं कर रहा था, या किसी और से भीख मांग के गुजारा नहीं चला रहा था। तो दोस्तों, इस किस्से से हमें ये सीखने को मिलता है कि जो सेल्फ रिस्पेक्ट होती है ना, वो आपके पैसे, आपकी सक्सेस, आपके फेम, आपके लुक्स, किसी चीज़ पे डिपेंड नहीं करती। हर इंसान इस धरती पे जन्म लेता है, एक यूनिक आइडेंटिटी उसकी बनती है, एक पर्सनैलिटी होती है, उसके कुछ प्यार करने वाले होते हैं, उसकी कुछ परेशानियां होती हैं, कुछ जीवन में अच्छाइयां होती हैं, उसको मिला के जो उसकी आइडेंटिटी बनती है, उसकी जो रिस्पेक्ट वो करता है, उसे कहते हैं SELFESTEEM, अपने आप की वैल्यू करना। जो आपकी नजरों में आपकी वैल्यू है उसको किसी भी चीज से फर्क नहीं पड़ना चाहिए। आज आप गरीब हो, आज आपकी नौकरी चली गई तो क्या हो गया यार, फिर भी ये आपका जीवन है, हाथ पैर दिए भगवान ने, संभल जाओगे आगे पीछे। इसका मतलब ये नहीं कि आप दूसरों से कॉम्प्लेक्स करो। अगर आज आपके पास ज्यादा पैसा नहीं है तो भी आपके पास बहुत सारी लग्जरीज हैं जो अक्सर हम आम आदमी भूल जाते हैं। माँ बाप तो है ना, भाई बहन तो है ना, इतने प्यार करने वाले लोग हैं ना, अच्छे दोस्त भी है ना, पढ़ाई लिखाई भी कर ही रहे हो ना, आगे करियर तो बन ही जाएगा ना, भगवान ने हाथ पैर सलामत दिए है ना, कोई कमी तो नहीं है ना इन चीजों में। वक्त पे रोटी, वक्त पे पानी सब मिल जाता है ना, मेडिकल नीड्स भी आपकी मीट हो जाती है ना। तो यार इतनी सारी अच्छी चीजें हैं तो अपनी सेल्फ एस्टीम को आप लोग क्यों कर रहे हो भाई? होने दो किसी को अमीर। मैं कह रहा हूं कोई इंसान अमीर है और अगर वो आपको गरीब कहता है, आपकी वैल्यू नहीं करता, तो मतलब वो इंसान बेवकूफ है, ना समझ है और ईगोइस्टिक है। अगर कोई आपका दोस्त आपके घर आके आपकी मजाक उड़ाता है या उसको आपका घर अच्छा नहीं लगता और वो आगे से नहीं आना चाहता, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो आपको पता चल जाएगा कि इस इंसान के पास पैसा तो ज्यादा है लेकिन इसकी सोच छोटी है, ये जिंदगी को एक बहुत ही सीमित दायरे में देखता है जो है पैसा। ऐसे लोगों से दोस्ती कभी नहीं करनी चाहिए, वो आगे पीछे आपको किसी ना किसी बहाने से जलील कर ही देंगे। दूसरी बात है, आपका जैसा भी लाइफस्टाइल है, अगर कोई इंसान आपको पसंद करता है तो वो उसी लाइफस्टाइल में आपके साथ टाइम बिताएगा।
अगर वो आपको पसंद करता है तो आप उसके लेवल पे नहीं जाओगे, वो आपके लेवल पे आके आपसे डील करेगा, आपके साथ टाइम व्यतीत करेगा। तो दोस्त आगे से कसम खा लो, कभी भी अपनी आइडेंटिटी को वीक मत करना, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को वीक मत करना। पैसा ही सब कुछ नहीं होता, सक्सेस ही सब कुछ नहीं होती। इंसान की जो पर्सनैलिटी होती है ना, वो ही एक अच्छी लाइफ व्यतीत करने में, स्ट्रॉन्ग लाइफ व्यतीत करने में, रिस्पेक्टफुल लाइफ व्यतीत करने में मदद करती है। एंड में दोस्तों एक ही बात बोलूंगा, जो इंसान अपनी रिस्पेक्ट करता है पूरी दुनिया उसकी रिस्पेक्ट करती है। जो इंसान अपनी परिस्थितियों की, अपने सर्कमस्टांसेस की, जो उसके पास है उसकी रिस्पेक्ट नहीं कर पाता, अपने आप को नीचे समझता है, उसकी कोई भी रिस्पेक्ट नहीं करता। इस बात को ध्यान रखना, गांठ मार लेना और लाइफ में अपना लेना। Thank you.